हेलो दोस्तों, Gudia Little Garden में आप सभी का स्वागत है। पुराने साइकिल को हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं हमारे गार्डन में, वीडियो पे पूरा बने रहिएगा, लास्ट तक देखिएगा। आपके घर पे भी इस तरीके से ख़राब हो चुकी है साइकिल, यानी कि जंख लग गए हैं या फिर पंचर हो गई या फिर कोई साइकिल चलाना पसंद नहीं करता है, हर घर पर गाड़ी हो गई या बाइक हो गई, स्कूटी हो गए, तो साइकिल को कोई पूछता ही नहीं है। तो इस तरीके से अगर बेकार पड़े हैं तो आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे कि देखिए ये साइकिल है, तो हम इस पर ऐसा क्या करेंगे जो हमारे गार्डन के लिए बहुत ही बेस्ट है और उससे और कोई ज़रूरत, कोई चीज़ की ज़रूरत भी नहीं है, जैसे कि ये साइकिल की सिर्फ ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं आप सभी को दिखा दे रही हूँ। जैसे कि आप सभी देख रहे हो यहाँ पे ये ज़मीन में लगी हुई है अपराजिता का प्लांट। आप देखो क्या करोगे, आपके पास छत वाले घर हैं तो आप गमले में अपराजिता के प्लांट को लगा दीजिए। उसके बाद देखिए 12 इंच 15 इंच के गमले में लगा कर रखे हो। मान लीजिए मैं ज़मीन की बात नहीं कर रही हूँ, गमले की बात कर रही हूँ। ज़मीन में लगाए हो तो इस तरीके से आप करें जैसे कि आप वीडियो पे देख रहे हो। तो यहाँ पर इस कॉर्नर में भी एक अपराजिता का प्लांट है, दो कॉर्नर में मेरे अपराजिता का प्लांट है, ज़मीन में लगी हुई है। आप मान लीजिए कि आपके गमले में लगे हुए तो आपको करना क्या है, ऐसे स्टिक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कि ये देख रहे हो यहाँ पर बहुत बड़ी सी लोहे लगे हुए हैं, तो सिर्फ उससे नहीं होगा, काम नहीं चलेगा, क्योंकि ये प्लांट बहुत ही घना हो जाता है। तो इस साइकिल को मैं यहाँ पर रखने वाली हूँ, जैसे कि अपराजिता के उस तरफ। तो मैं आप सबको रख के दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने इसे रख दिया है। अब क्या करूँगी, जितने भी जो ये बेल वाले प्लांट है दोस्तों, इसमें बहुत घने होते हैं और ये सिंगल पेटल वाले प्लांट है। तो हमें करना क्या है, ये जो नीचे है उसे हमें बांध लीजिए नीचे अच्छे तरीके से। और जितने भी यहाँ पर जो ब्रांच निकले हैं, यानी कि जो टहनी निकले हैं, जो प्लांट हमारा घना हो रहा है, हमें इस तरीके से पकड़ कर इस पर चढ़ा देना है। एक बार आप ये पकड़ लेंगे ना तो ये खुद ब खुद पूरी साइकिल को कवर कर लेंगे और हमारा प्लांट भी इतना घना हो जाएगा और फूलों से बहुत ज़्यादा पौधे भरे रहेंगे। तो हमें स्टिक की भी ज़रूरत नहीं है। ये देखिए ये सिंगल पेटल वाले हैं, ब्लू कलर के, इसमें फूल खिलते हैं, कलियाँ बनने लगी है, फूल भी खिलने लगे हैं। तो आप ये काम ज़रूर करें। पुराने साइकिल को हमें गार्डन में इस तरीके से इस्तेमाल करना है। गमले में लगा के रखे हो तो इस तरफ एक रखिए, जैसे कि पीछे के चक्के के पास एक गमला रख लीजिए अपराजिता के प्लांट को, और एक आगे के चक्के के पास रख दीजिए। और इस तरीके से आपको क्या करना है, चढ़ा देना है। सिर्फ आप एक दो टहनी पकड़कर लपेट दीजिए इनके चक्के में या फिर रिंग में, कोई भी यहाँ पर जो साइकिल के हैंडल है किसी में भी आप लपेट कर रख दीजिए। ये खुद ब खुद पूरी साइकिल को कवर कर लेंगे और हमें फूल भी मिलते रहेंगे, हमें स्टिक की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब पुराने साइकिल है तो इस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि पुराने, बहुत पुराने हो गए, यानी चक्के भी टूट गए हैं ना, चक्के ख़राब हो गए हैं, तो आप सिर्फ इसे रख सकते हो। तो देखिए यहाँ पर मैंने अपराजिता के प्लांट को दोनों तरफ से दो चक्के के पास दो तरफ मेरे लगे हुए हैं, तो मैंने इस तरीके से इनको सपोर्ट दे दिया है। और ये वाले जो रड है इसे आप निकाल सकते हो, या फिर एक रड से दोस्तों काम नहीं चलेगा तो मैं इसे थोड़ी सी और उस साइड दबा देती हूँ। तो ये क्या होगा, पूरे अच्छे तरीके से पूरे साइकिल के सपोर्ट में रहेंगे और फिर यहाँ पर जो सीट है, इसको मैं इस तरफ़ से ऐसे फंसा दे रही हूँ। ये देखिए, ऐसे फंसा दिया। अब ये पूरी मजबूती से इस तरीके से फंस कर रहेंगे यहाँ पर दीवार के सपोर्ट में और ये पूरे अच्छे तरीके से चढ़ जाएँगे। तो अपराजिता का बहुत बेस्ट प्लांट है, आप ज़रूर इसे अपने गार्डन में लगाएँ। पूरी बरसात इसमें फूल खिलते रहते हैं। ठंड में सिर्फ़ ये डोरमेंसी में चले जाएँगे, गर्मियों में भी भर भर कर फूल खिलते हैं, सिर्फ़ पानी का ध्यान देना पड़ता है। इसे नमी बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि बारिश में ही बहुत ज़्यादा फूल खिलते हैं, गर्मी में भी फूल खिलते हैं, हमेशा नमी बनाकर रखोगे तो। और टाइम टू टाइम आप इसे खाद देते रहे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर इस तरीके से लपेट दिया है जितने भी ब्रांच थे, और इसे अगर आप ऊपर की टिप को पिंच करेंगे ना यानी कि तोड़ दीजिए, कट कर दीजिए। ऊपर की जो ब्रांच है, हमारे जो ये टहनी है, कट कर दोगे तो ये प्लांट हमारा घना होता रहेगा और ये पूरी साइकिल को कवर कर लेंगे। तो दोस्तों, साइकिल को हमें कैसे इस्तेमाल करना है गार्डन में, आप सभी ने देखा। मैंने गमले के बारे में भी बता दिया है, छत पे आप रख दीजिए। गमले हैं अपराजिता का प्लांट तो आप रख सकते हैं उसके अगल बगल पर, अगल बगल में और उसे चढ़ा दीजिए। तो जैसे कि देखिए, यहाँ पर भी ज़मीन में लगी हुई है, ये डबल पेटल वाले हैं। यहाँ पर देखिए हम लोगों ने रस्सी से बाँध दिया है और एक पुराने कपड़े को हम लोगों ने देखिए यहाँ पर पाइप लगी हुई है। पाइप में ही बांधकर इस रस्सी अपराजिता को जो पुराने कपड़े में लपेट दिया। तो ये इसी के थ्रू से ये चढ़ जाएँगे। यानी कि ये एक वाइन है दोस्तों, जैसे कि लता है, इसे सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप सपोर्ट नहीं दोगे तो ये अच्छे तरीके से फूल नहीं खिलेंगे और आगे नहीं बढ़ेंगे। आपको आगे बढ़ाना है अपराजिता के प्लांट को तो आप इस तरीके से इनको सपोर्ट के जुगाड़ करें। और ये देखिए यहाँ पर अपराजिता के बहुत सारे बेबी प्लांट ग्रो हो चुके हैं। आपने अभी बीज से ग्रो नहीं किया तो छोटे छोटे बेबी प्लांट ग्रो कर सकते हो अपराजिता का प्लांट को। तो मैं इसे उखाड़ कर यहाँ पर लगाने वाली हूँ और यहाँ लगाकर ये जो आम का पेड़ है यहीं पर मैं इस पर चढ़ा दूँगी। और आप ये जो ख़राब दिख रहे, गलत मत सोचिएगा दोस्तों। वीडियो देखने के लिए।